आज मैं आपको गर्मियों के मौसम में एक ऐसी पावरफुल ड्रिंक बनाना सिखाऊँगा जो कि जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, कमर पीठ के दर्द, गठिया, अर्थराइटिस, घुटनों से ग्रीस खत्म हो गई है, पुरुषों में सांड जैसी ताकत जो पाना चाहते हैं, इसके अलावा खून की कमी, कैल्शियम की कमी, बाल झड़ने की समस्या, चेहरे पे अगर आपकी चमक नहीं रहती है, खाया पिया शरीर में नहीं लगता है, आलस्य, थकान, कमजोरी शरीर की, महिला हो या पुरुष अगर रहती है, ये ठंडी ड्रिंक एक बार पी लीजिए दोस्तों। भयंकर से भयंकर जोड़ों घुटनों का दर्द और बाकी जितनी भी प्रॉब्लम्स मैंने आपको बताई हैं जो पुरुषों की अंदर की कमजोरियाँ होती हैं उसको ये ठीक कर देगा। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। है ना, हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूँ किसी भी बीमारी से संबंधित उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत मिल जाए। दोस्तों तीन चीजों का प्रयोग करूँगा। सबसे पहली चीज यहाँ पे मैंने ली है बादाम, लेकिन कौन से बादाम आपको लेने हैं? मार्केट में बहुत तरह के बादाम आपको मिलते हैं, लेकिन आपको देसी कश्मीरी मामरा गिरी लेनी है। दूसरे नंबर पे यहाँ पे हमने लिए हैं सौंफ। दोस्तों इंडियन कल्चर में, भारतीय ट्रेडिशन में भोजन करने के पश्चात सौंफ का शक्कर के साथ, चीनी के साथ, गुड़ के साथ में प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये खाना खाने को पचाने में बहुत जबरदस्त, बहुत बेहतरीन तरीके से सहायता करता है। दूसरे नंबर पे दोस्तों जिनके मुँह से गंदी बदबू आती है, जो ब्रश भी करते हैं जिनके मुँह से तब भी स्मेल आती है, उनके लिए भी बहुत अच्छा होता है। पेट में दोस्तों ये एसिडिक लेवल को कम करने में और न्यूट्रलाइज करने में दोस्तों मदद करता है। वाग्भट ऋषि कहते हैं कि वात संबंधित रोग, जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, कमर पीठ के दर्द, घुटनों की ग्रीस खत्म हो जाना, उम्र बढ़ने के साथ साथ में इसलिए होते हैं क्योंकि दोस्तों वात प्रकृति बिगड़ जाती है। और वात प्रकृति कैसे बिगड़ती है दोस्तों? रक्त के बीच में अम्लता बढ़ने के कारण, एसिडिक लेवल बढ़ने के कारण। ये जो सौंफ होते हैं दोस्तों ये एसिडिक लेवल को न्यूट्रलाइज करते हैं। लेकिन सौंफ दोस्तों आपको देसी वाले लेने, जो आपको हरे हरे कलर के, डार्क ग्रीन कलर के सौंफ मिलेंगे वो नहीं लेने हैं। उनके बीच में दोस्तों नकली आर्टिफिशियल फ्लेवर वाले कलर ऐड किए जाते हैं। आपको देसी जो गोल्डन कलर का, ब्राउन और ग्रीन कलर का सौंफ दिखाई दे रहा है ये लाइव वीडियो में, ये वाला दोस्तों आपको सौंफ लेकर के आना है। आप ध्यानपूर्वक देख लीजिए वीडियो में, मैं आपको लाइव दिखा रहा हूं यहाँ पे। तो ये वाला आपको सौंफ लेकर के आना है। दोस्तों सौंफ का जो प्रयोग है आज मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं वो बहुत ज्यादा पुरुषों के लिए भी अच्छा होता है। और तीसरे नंबर पे यहाँ पे हमने लिया इलायची।
कार्डेमम ली है दोस्तों, इलायची भी ऐसे पुरुषों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है जिनको अंदर की अंदरूनी समस्याएँ रहती हैं। आप समझ पा रहे होंगे मैं पुरुषों की कौन सी अंदर कमजोरियों की बात कर रहा हूँ, जिन्होंने हिला हिला के अपने शरीर का सत्यानाश कर दिया है दोस्तों। खास करके आजकल के नौजवान पुरुष, उनके लिए इलायची इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। बालों के झड़ने से संबंधित जिनको समस्या उनके लिए भी फ़ायदेमंद है और चेहरे पे जो चमक लाना चाहते हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद है। सेल्स की डीजनरेशन को यानी कि बुढ़ापे को जल्दी नहीं आने देती है ये इलायची, ये एक तरह से रोक देती है, क्योंकि हमारे जो सेल्स होते हैं ना वो डीजनरेट जितने जल्दी हो जाते हैं उतने ही जल्दी हमें बुढ़ापा आता है। तो दोस्तों ये उसको रोकने में मदद करती है। तो आपको क्या करना है, रात को सोते समय ये ड्रिंक आपको सुबह पीनी है, ठंडी ड्रिंक होती है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। किसी भी तरह का मरीज चाहे किसी भी बीमारी से ग्रसित हो, इसका प्रयोग हफ्ते में तीन बार कर सकता है। सुबह खाली पेट, एनर्जी आएगी, ताकत आएगी, कमजोरी आलस्य दूर होगा इस ड्रिंक को पीने से। जोड़ों का, घुटनों का दर्द, घुटनों की ग्रीस जिनकी खत्म हो गई, नी पेन और जॉइंट पेन की जिनको प्रॉब्लम है, वो दोस्तों एक महीने के निरंतर प्रयोग से ठीक हो जाएगी। तीनों चीजों में आपको क्या करना है, 10-10 ग्राम की मात्रा में तीनों चीजें लेनी है, 5 से 6 इलायची, 5 से 6 से 8 से 10 बादाम और साथ में दोस्तों फैनल सीड्स यानी कि सौंफ 2 चम्मच। स्टार्टिंग में क्वांटिटी ऊपर नीचे आप कर सकते हैं, कम या ज्यादा, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। नुकसान दोस्तों इसका कुछ नहीं होगा, बच्चे, बूढ़े, जवान, महिला, पुरुष सभी इसका प्रयोग कर सकते हैं। गर्मियों के मौसम में पानी में भिगोने से इसकी पित्त प्रकृति निकल जाती है, गर्मी निकल जाती है। तो तभी मैंने कहा कि ये ठंडाई की तरह भी आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। घर में मेहमान आते हैं उनको भी दोस्तों आप ये पिला सकते हैं, इतनी टेस्टी बनती है दोस्तों ये, जो कि आगे मैं आपको लाइव आज इस वीडियो में ड्रिंक बनाना सिखाऊँगा। ये जो मैं आज आपको इस वीडियो में ड्रिंक बनाना सिखाऊँगा, ये ऐसी महिलाओं के लिए भी बहुत फायदेमंद है जिनको पेट में बहुत दर्द होता है मासिक धर्म की समस्या के कारण। मंथली जो पीरियड्स की प्रॉब्लम जिन महिलाओं में होती है, सभी में होती है आपको पता है, लेकिन दर्द किन्हीं को ज़्यादा होता है, किन्हीं को कम होता है, किन्हीं को सही से टाइम पे नहीं आती है मंथली, किन्हीं को दोस्तों बहुत ज़्यादा खून आता है। तो ये सभी प्रकार की समस्याओं में भी ये ड्रिंक जो आज आपको इस वीडियो में मैं बनाने जा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। इसके अलावा ये जो ड्रिंक आज मैं आपको इस वीडियो में बनाना सिखाऊंगा, ये ड्रिंक इतनी बेहतरीन होती है, इतनी ज़बरदस्त होती है दिमाग को तेज़ करने के लिए, जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। तो 8 से 10 बादाम को यहाँ पे मैंने मिक्सी ग्राइंडर जो हमारा जार होता है उसके बीच में डाल दिया है। पानी के साथ में आपको इलायची जो आपने पानी में भिगोई थी, 5 से 6 इलायची डालें, टेस्ट के लिए बहुत ज़बरदस्त टेस्ट भी आता है और न्यूट्रिशनल वैल्यू जब आप इसको पानी में भिगोते हैं तो बढ़ जाती है इलायची की और सौंफ की भी।
तो दोस्तों आपको क्या करना है, सौंफ को भी पानी के साथ में ही डालना है। रात को सोते समय जब आप पानी में भिगोगे ना, तो आपको उसी के साथ में मिक्सी में डाल करके इन तीनों चीजों को धीरे धीरे करके ब्लेंड कर लेना है। अगर आप तेजी से ब्लेंड करोगे तो ये गर्मी छोड़ देंगे दोस्तों तीनों औषधियां, तो न्यूट्रिशनल वैल्यू खत्म हो जाएगी। तो धीरे धीरे करके आपको इस तरह से पेस्ट बना लेना है। अभी भी ये आधी आपकी होम रेमेडी, आधा नुस्खा बन करके तैयार हुआ है। अभी इसको आगे आपको क्या करना है दोस्तों, ड्रिंक बनाने के लिए, वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले आप पेस्ट की कंसिस्टेंसी देख लीजिए किस तरह से आपकी रहनी चाहिए। उसके बाद में दोस्तों हम इस पेस्ट को गर्म करेंगे पानी में, लेकिन किस तरह से करेंगे वो मैं अभी आपको इस वीडियो में लाइव बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जो लोग मीठा खाना पसंद करते हैं, जिनको डायबिटीज की प्रॉब्लम नहीं है, वो दोस्तों इसके बीच में धागे वाली मिश्री का प्रयोग कर सकते हैं। कूट करके धागे वाली मिश्री में मिठास के अलावा और भी विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि आपके शरीर में मिठास के कारण नुकसान नहीं करते हैं। तो यहाँ पे पैन मैंने ले लिया, इंडक्शन में आप लाइव वीडियो में देख सकते हैं। उसमें 100 मिलीलीटर की मात्रा में यहाँ पे मैं पानी ऐड कर दूंगा और मिठास के लिए स्वाद अनुसार गुड़, या फिर दोस्तों आप चाहे तो गुड़ की जगह ये जो मैंने धागे वाली मिश्री ली है इसका प्रयोग कर सकते हैं। और जिनको डायबिटीज की प्रॉब्लम है वो नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। और इसको आपको एक बॉयल यानी कि एक उबाला आने तक अच्छे से पकाना है पानी को। और उसके बाद में दोस्तों जैसे ही पानी में बॉईल आ जाएगा, बॉईल आना बहुत जरूरी है, उसके बाद ही दोस्तों ये जो आपने पेस्ट तैयार की थी सौंफ की, साथ में दोस्तों अन्य तीन चीजों की, आपको वो पानी के बीच में डाल देनी है इस तरह से। और कम से कम दोस्तों एक से डेढ़ मिनट तक आपको स्टिर करना है, चम्मच या कड़छी की सहायता से इस तरह से लाइव देख लीजिए वीडियो में आप। और आपको इसको अच्छे से चलाते रहना दोस्तों जब तक ये पक करके तैयार नहीं हो जाता है। उसके बाद ही दोस्तों आपको ये गैस की फ्लेम को बंद करना है। अगर आपका पानी 100 मिलीलीटर की मात्रा में आपने लिया है तो वो कम से कम 75 मिलीलीटर तक जब तक नहीं होता है तब तक आपको इसको स्टिर करते रहना है, चम्मच को चलाते रहना है, ये चीज का ध्यान रखिए। उसके बाद ही दोस्तों आपको इस तरह से ठंडा कर करके ये सुबह उठ के खाली पेट हफ्ते में तीन बार ड्रिंक लेने से मैं आपको बताऊं इतने फायदे होते हैं। पुरुषों में सांड जैसी ताकत, जोड़ों घुटनों का, कमर पीठ का ग्रीस खत्म होना, घुटनों से हड्डियों से कटकट की आवाज आना, चेहरे पे चमक, उम्र का बुढ़ापा का रुक जाना, जल्दी बूढ़े नहीं होंगे आप, बाल लंबे समय तक काले रहेंगे, पेट की कोई समस्या नहीं होगी, खून की कोई भी खराबी नहीं होगी और साथ में डाइजेशन आपका अच्छा रहेगा। और दोस्तों महिलाओं में जो पीरियड्स की प्रॉब्लम होती है वो भी नहीं रहेगी। धन्यवाद दोस्तों। इस वीडियो को अन्य social media network, Facebook, WhatsApp पे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपका दिन शुभ।